अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel. दोस्तों, बेसन को हम अपने खानों में तो इस्तेमाल करते ही हैं और बड़े मज़े मज़े की चीज़ें भी बना लेते हैं, लेकिन आज जो हम बेसन का यूज़ करेंगे वो face wash के लिए करेंगे। तो यहाँ पर मैंने बेसन ले लिया है, एक प्याली से थोड़ा कम है ये। और बेसन का जो face wash है ये आपकी स्किन के लिए बहुत ज़बरदस्त है। आपकी स्किन जो है उसके अंदर कोई भी डेड सेल हैं, ब्लैक हो गई हो स्किन या स्किन का कोई भी प्रॉब्लम हो तो उसके लिए बहुत बेस्ट है और ऑयल वगैरह को भी ख़त्म कर देता है। और ये मैंने यहाँ पर ली है हल्दी, ये एक टेबल स्पून भर के मैंने हल्दी का लिया है।
हल्दी हमारी स्किन की रंगत को निखारने के लिए बेस्ट है फ्रेंड। और ये मैंने एलोवेरा ले लिया है, अगर आपके पास फ्रेश एलोवेरा है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा हमें चाहिए होगा एक जार या कंटेनर। तो आप उस कंटेनर को अच्छी तरह से वॉश करिएगा फ्रेंड्स और उसको सुखा लिएगा। कोशिश करिएगा कि उसको धूप में सुखाएं ताकि उसके अंदर कोई भी पानी का एक ड्रॉप भी बाकी ना रहे। और इसको अच्छी तरह से सुखाने के बाद आप इसको अपने पास रखें और फिर मैं आप आगे आपके बत, आपको बताऊंगी कि हमें इसका क्या करना है। तो फ्रेंड्स, अब हमारे लिए जो काम शुरू होगा वो ये है कि हम जो ये हमने जो ये बाउल में बेसन निकाला था वो हम इस कंटेनर के अंदर ऐड करेंगे सारा और इसके अंदर कन्वर्ट कर लेंगे। फ्रेंड्स, ये इतना कमाल का face wash बनने जा रहा है, तो आप वीडियो को प्लीज़ स्किप मत किया करें, इसलिए कि बहुत सारी चीज़ें बीच में से छूट जाती हैं, फिर अगर हम स्किप कर देते हैं तो ये मैंने सारा इसके अंदर कन्वर्ट कर लिया था। और ये जो हल्दी है ये भी मैं वन टेबल स्पून जो थी वो मैं इसके अंदर शामिल कर दूँगी। तो सारी हल्दी और बेसन डालने के बाद हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और मिक्स इसको आप अच्छी तरह से कर लीजिएगा फ्रेंड्स। और इधर एक टिप देना चाहूँगी फ्रेंड्स आपको कि अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है तो आप इसके अंदर एक टेबल स्पून भर के मुल्तानी मिट्टी का भी ऐड कर सकते हैं। और तो आपके लिए जो जिनकी स्किन ऑयली है वो उनके लिए ये बेस्ट face wash जो है तैयार हो जाएगा, क्योंकि फ्रेंड्स ये इतने महंगे होते हैं face wash जो मार्केट में अवेलेबल हैं, तो इनके फिर साइड इफ़ेक्ट्स का भी ख़तरा रहता है। और ये जो होममेड होते हैं इनका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता, ये आपकी स्किन के लिए बिल्कुल भी हार्मफुल नहीं होते। जी फ्रेंड्स, अब हम इसको बनाना स्टार्ट करेंगे कि जब भी आपको इसको यूज़ करना हो आप एक बाउल के अंदर इसको निकालेंगे जार के अंदर से, और इसके अंदर जो नेक्स्ट चीज़ आपको डालनी है वो है aloe vera gel. Aloe vera gel आप इसके अंदर डालेंगे, एक टीस्पून ले लें। और इन सब चीज़ों को डालने के बाद अब हम इसके अंदर शामिल करेंगे पानी थोड़ा सा। तो पानी आपने इतना लेना है कि ये एक स्मूथ सा पेस्ट बन जाए। और अगर आप यहाँ पर ऐड करना चाहें तो रोज़ वाटर भी ऐड कर सकते हैं, तो आपकी ये चॉइस है, जो आपको जो अच्छा लगे, जिस तरह आप पानी लेना चाहें तो पानी ले लें।
या रोज़ वाटर यूज़ करना चाहें तो वो भी यूज़ कर सकते हैं। बस फ्रेंड्स, इसको हमें अच्छी तरह से मिक्स करना है ताकि इसके अंदर कोई लम्स बाकी ना रहे और ये एक स्मूथ सा पेस्ट बन जाए। तो आप देख सकते हैं कि ये मैंने एक स्मूथ सा पेस्ट इसका तैयार कर लिया है और इसके अंदर कोई लम्स नहीं है, ये आप देख सकते हैं। और ये ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा है ना बहुत ज़्यादा पतला है, क्योंकि ये ज़्यादा रनी होगा तो फ्रेंड्स स्किन के ऊपर सही से लग नहीं, लगेगा नहीं। तो अब मैं आपको इसको अपने हाथ पर अप्लाई करके दिखाती हूँ। आप इसको फेस पर जब लगाएंगे ना फ्रेंड्स, तो आप कोशिश करिएगा कि आपका जो फेस है वो साफ़ हो बिल्कुल, उसके ऊपर कोई मेकअप वगैरह ना हो, कोई आपने कोई मॉइस्चराइज़र वगैरह ना लगाया हुआ हो, बिल्कुल साफ़ आपने पानी से इसको धोना है अपने फेस को और उसके बाद इसको अप्लाई करना है। और इसको आप थोड़ी देर के लिए लगा रहने दें दस पंद्रह मिनट, और इसका आप जब लगा लेंगे अच्छी तरह से तो आपने इसका मसाज करना है अच्छी तरह से, फेस का अच्छी तरह से, और नेक पर भी इसको यूज़ कर सकते हैं, हाथ पैरों पर भी यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत ज़बरदस्त और इफ़ेक्टिव है फ्रेंड्स। ये हल्दी जो है ये बेहतरीन है, हमारी स्किन के रंगत को निखारने के लिए बहुत बेस्ट है। और बेसन जो है वो हमारी स्किन के ऊपर जो डेड सेल्स वगैरह होते हैं उनको भी रिमूव करता है। और एलोवेरा जेल जो है वो हमारी स्किन की टाइटनिंग के लिए है, बहुत ज़बरदस्त फ्रेंड्स। तो आप इसको लगाने के बाद इसको अच्छी तरह से इसका मसाज करिएगा ताकि ये आपकी स्किन के अंदर अच्छी तरह से एब्जॉर्ब हो और ये बहुत अच्छी तरह से वर्क करने लगे। और ये आपकी स्किन की रिंकल्स को भी ख़त्म करेगा, फ़ाइन लाइंस को भी ख़त्म करेगा। अगर आपके स्किन के ऊपर कोई दा, दाग धब्बे निशान हैं और डार्क सर्कल्स वगैरह हैं तो ये उनके लिए भी बेस्ट है फ्रेंड्स। ये हर आपकी स्किन के जो भी प्रॉब्लम है ये उसके लिए बेहतरीन है। जी फ्रेंड्स, आप देखें कि मैंने इसको सिर्फ अभी तीन से चार मिनट ही मैंने इसको जो है मसाज किया है और ये आप रिज़ल्ट इसका देख सकते हैं कि ये कितना अच्छा रिज़ल्ट इसका आ रहा है। तो बस आप इसको पाँच दस मिनट जो है अच्छी तरह से मसाज करने के बाद इसको पानी से वॉश कर लीजिएगा, तो फिर आप इसके बेहतरीन रिज़ल्ट देख सकते हैं। आप ये देख सकते हैं फ्रेंड्स कि इसका कितना अच्छा रिज़ल्ट आया। और इससे भी ज़्यादा अच्छे रिज़ल्ट के लिए आप इसको सुबह और रात में इस्तेमाल करें और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको इसके कैसे रिज़ल्ट्स मिले। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।